देखिए, अगर आप जीटीएल इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो बाजार में खबरों का जो सिलसिला है ये आपको 5G rated लगातार चलते हुए दिखाई पड़ेगा। और अगर आप आज की बात करें तो आज ये एक अप्रैल और अगर आप आज के दिन देखे हैं तो कुछ ऐसी खबरों की मैं आपसे चर्चा कर रहा हूं जिससे आपकी नींद उड़ने वाली है। और ये बातें मैं क्यों कह रहा हूं इसको बताने के लिए कौन सी अपडेट मार्केट में आई है ये मैं आपके सामने प्रेजेंट करना चाहूँगा। देखिए, अगर आप जीटीओ इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं या फिर टीटीएमएल की बात कर रहे हैं या फिर एचसीएल को देख रहे हैं, ये तीनों जो शहर है ये भारत में इसी के लिए नीचे गिर रहा है कि बाजार में 5G का अगर आप बात कर रहे हैं तो आपको अभी भी कम ही उम्मीदें लगती है कि इंडिया में 2022 तक अगर आप ध्यान दें तो 5G आएगा। और ये जो बातें हैं ये आपको लगातार न्यूज़ चैनल या फिर अगर आप समाचार पत्र में पढ़ ले तो आपको क्लियर होती हुई दिखाई पड़ेगी। पर इसकी सामने अगर आप आज की बात करें तो जो भी खबर ट्री के सामने से आया है उस पर अगर आप नज़र डालें तो 5G को लेकर जो भी रिकमेंडेशन दिए जा रहे थे या फिर जो भी सुझाव निकल कर आ रहा था कि इसको ऐसे बनाया जाए या फिर इसके लिए कैसे एनवायरमेंटल चीज़ होंगे, उस पर कैसे रोक लगाया जाए, इनके सामने ट्री जो भी स्टेप ले रहा है ये आपको मात्र 10 दिन में नजर आएगा। और ये बातें मैंने आपको स्टार्टिंग समझाई है कि अगर आपने जीटीएल या फिर एचसीएल या फिर टीटीएमएल को खरीदा है तो आपका टोटल जो इन्वेस्टमेंट होगा ये मैं आपको मात्र सौ से लगाने की सलाह दे रहा हूँ। और अगर आपने सही मौके पर 100 शहर और जीटीएल और सॉफ्टवेयर ऑफ एचसीएल और 100 सिर्फ टीम को अगर आपने खरीद लिया तो इस लेबल से अगर आप ध्यान दें तो तीनों शेयर है ये आपको 1000 प्लस जाते हुए दिखाई पड़ेंगे। और ये बातें मैं क्यों समझाने की कोशिश कर रहा हूँ इसको बताने के लिए आदर कौन सी अपडेट आई है ये मैं आपके सामने प्रेजेंट करना चाहूँगा। देखिए, भारत में फाइव जाएगा या फिर सिंह जी के जो टावर है ये फटाफट लगेंगे। ये बातें जैसे 2022 तक हुई थी तब से आपको सारे न्यूज़ चैनल पर देखने को मिला था। और इसको लेके अगर आप ध्यान दें तो जितने भी मोबाइल ऑपरेटर है जो कि आपको सैमसंग या फिर नोकिया या फिर बड़े बड़े आपको अंदर कमियां नजर आती है, ये ऑलरेडी 5G के जो निर्माण है यह अपने फ़ोन में स्टार्ट कर चुके हैं। और उसके सामने अगर आप ध्यान दें तो अभी भी 5G आने की जो गुंजाइश है ये आपको इंडिया में कम ही नजर आता है। और ये जो बातें हैं ये आपको ऑपरेटर लगातार कहते जा रहा है। और उसके सामने अगर आप आज की बात करें तो ट्राई जो कि सारे टेलीकॉम की जितनी भी कंपनियां हैं जो कि 5G या फिर सिंह जी या फिर अदर कामकाज करने वाला है उसको रेगुलेट करता है, उनके द्वारा अगर आप ध्यान नहीं है तो जितनी भी बिल्डिंग में इनके टावर लगे हैं उसको वापस से रिपेयर कर रहा है। और यह रिपेयर क्यों हो रहा है ये भी मैं आपको बताना चाहूँगा कि भारत में जो भी 5G का सपना देखा जा रहा है जो कि आपको मार्च एंड जो कि तीस फर्स्ट दिन नजर आता है उसको लेकर कही जा रही है, ये सपना आपको पूरा होते नजर आ रहा है। और जो भी सपना पूरा करेगा उन कंपनियों की अगर बात करें तो जीटीएल, साथ में टीटी मेल और आपको तीसरा जो नाम है ये आपको एचसीएल नजर आएगा। और अगर आप तीनों की प्राइस के ऊपर ध्यान दें तो ये आपको 100 से 150 के आसपास नजर आएंगे। और अगर आपने सही मौके पर दांव लगा दिया तो जीतने भी टावर ये 5G operate करेंगे। ये आपकी किस्मत बदलने वाले हैं। और ये किस्मत क्यों बदलेंगे इसको बताने के लिए अदर जो अपडेट है ये भी मैं आपके सामने प्रदान करना चाहूँगा। देखिए, अगर आप जीते इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो बाजार में तकरीबन चार रुपये का जो लेबल है या आपको तीन महीने पहले टच करते हुए दिखाई पड़ा था। और उस लेबल से अगर आप ध्यान दें तो जो भी ये डेढ़ रुपये का आस पर ट्रेड कर रहा है यहाँ पर किन लोगों के द्वारा खरीदारी की जा रही है।
उन डेटा पे अगर आप नज़र डालें तो आईसीआईसीआई बैंक साथ में Canara bank, bank of India और चौथे नाम की जो कंपनी है, ये आपको एलआईसी नज़र आएगा। और जब एलआईसी द्वारा कोई भी कंपनी में पैसे लगाए जाते हैं तो आपको अच्छे से पता होगा कि बाजार के जितने भी रिटेल सेक्टर के निवेशक है, ये आपको पीछे दौड़ते हुए नजर आते हैं। और जो भी खरीदारी हुई है उस पर अगर आप नज़र डालें तो ये आपको तीन दशमलव पाँच प्रतिशत नजर आता है। और साथ में आप बैंक ऑफ इंडिया की बात कर रहे हैं, केंद्रीय बैंक की बात कर रहे हैं या फिर आप आईसीआईसीआई बैंक की बात कर रहे हैं, सबकी जो खरीदारी है ये आपको तीन माइनस चार परसेंट के आसपास नजर आ रहा है। और इस भरोसे अगर आपने मात्र एक हज़ार रुपये लगा दिए तो मुझे ऐसा लगता है कि भारत में जैसी फाइव जाएगा और जो भी आने की जो गुंजाइश है ये आपको आने वाले दो महीनों में दिखाई पड़ती है। ये आपको कंफर्म अगर आप देखें तो तकरीबन सौ प्लस जाते हुए नजर आएगा। और ये कैसे जाएगा इसको बताने के लिए सबसे बड़ी जो अपडेट आई है ये मैं आपके सामने प्रदान करना चाहता हूँ। देखिए, अगर आप बाजार के तकरीबन 10 एक्सपर्ट की बात करते हैं जो कि फ्यूचर बेसिस पे आपको स्टॉक बताते हैं तो उसमें अगर आप फाइव ये स्टॉक की बात कर रहे हैं तो ये आपको पाँच से छः नजर आएंगे और बाकी जो चार स्टॉक है ये आपको रिन्यूअल एनर्जी के दिखाई पड़ते हैं। और इसमें अगर आप ध्यान दें तो कौन सी ऐसी बातें निकल कर आई हैं कि फाइव जी की जो स्टॉक है ये सारे एक्सपर्ट आपको बताते हुए घूम रहे हैं, तो उसके पीछे अगर आप बड़ा रीज़न देखे हैं तो भारत में जो भी फाइव जी का सपना देखा जा रहा है जो कि आपको आने वाले दो से तीन महीने में आएगा, उससे पहले अगर आप ध्यान दें तो सिक्स जी का जो सपना है यह भारत की टेलीकॉम मिनिस्टर देख रहे हैं और इससे आपको क्लियर संकेत जाता है कि भारत में फाइव जी तो आएगा ही, साथ में अगले छः से सात महीने है उसमें सिंह जी आने की संभावना है। ये आपको डेफिनेटली पॉसिबल नजर आएगा। और अगर आपने सही तरीके से फाइव जी या फिर सी जी स्टॉक्स पर दांव लगा दिए तो इस लेवल से आप कितना कमाएंगे कि कहीं ना कहीं गिनना आपके लिए मुश्किल होने वाला है। और कौन सी स्टॉक की मैं आपसे चर्चा कर रहा हूं तो आपको वोडाफोन आइडिया साथ में जीते इंफ्रास्ट्रक्चर और टीटी मेल का जो नाम है ये आपको टॉप थ्री स्टॉक नजर आते हैं। और अगर आप चौथे स्टॉक की बात कर रहे हैं तो एचसीएल जिसमें ऑलरेडी रिलायंस आपको बड़ा स्टेक खरीद कर बैठा है, ये आपको चार पॉसिबिलिटी निकल कर आते हैं कि अगर आपने सही मौके पर इन चारों कंपनियों को पकड़ लिया जो कि आपको दस रुपये, दो रुपये, तकरीबन सौ रुपये और आपको साठ रुपये का अपडेट कर रहा है, तो यही जो शहर है ये आपको तकरीबन एक हज़ार क्रॉस करने वाले हैं। और अगर आपने अभी भी मौका गंवा दिया कि बाजार में क्या ही कमा कर देंगे तो मुझे कमी उम्मीदें लगती है कि जब बाजार में खबर आएगी कि अगर आपने 10 साल पहले डिटेल को खरीदा होता तो आप इसमें इतना कमाते, तो वो न्यूज़ पढ़कर आप कहीं ना कहीं बिल्कुल पसंद आने वाले हो। तो थोड़ा सा आगे बढ़े तो क्यों मैं लगातार पस्त आने की बातें कह रहा हूँ, इसको बताने के लिए कौन सी अंदर अपडेट चल रही है ये भी मैं आपके सामने प्रेजेंट करना चाहूंगा। तो ये जो बड़ी खबर आपको जीते इंफ्रास्ट्रक्चर और साथ में एचसीएल को लेकर दिखाई पड़ रहा है ये मैंने आपके सामने प्रेजेंट कर दिए हैं। और इस खबर पर अगर आप नज़र डालें तो बाजार में जो भी फाइव जी आने की बातें हो रही है उस फाइव जी को लेके अगर आप देखें तो जो भी रोल आउट करेगा या फिर नए टावर बनाएगा या फिर एक कनेक्शन से दूसरे कनेक्शन को टच करेगा, उन सारी जो कंपनियां हैं उनका डिमांड बढ़ने वाला है। और इनमें अगर आप ध्यान दें तो जीत इंफ्रास्ट्रक्चर साथ में एचसीएल ये दोनों जो कमियाँ हैं ये 5G का टावर बनाती है और अगर आप भारत के एस्टीमेट टावर की बात करें तो तकरीबन आठ लाख नए जो टावर है, यह मार्केट में 5G के बनने वाले हैं और इस टावर का मेजर जो हिस्सा है ये आपको जीते इंफ्रास्ट्रक्चर और साथ में HCL बनाएगा। और जैसे ही बनाएगा उसके बाद अब देखना, ये दोनों जो कंपनी इनको इतने बड़े बड़े डील मिलने वाले हैं कि इनको रोकना बिल्कुल मुश्किल होगा और जो लोग समझदार होंगे वो इन बातों को फॉलो करने वाले हैं। और अगर आपने एक हज़ार रुपये या फिर पाँच हज़ार रुपये इन दोनों कंपनियों पर लगा दिया और अगर आपने आने वाले दो से तीन साल के लिए वेट कर लिए तो इसका एक एक जो शहर है ये कम से कम एक हज़ार पार जाएगा और जो लोग समझदार होंगे वही आपको मुनाफा कमाने वाले हैं और बाकियों की अगर बात करें तो आपको वेट करते ही दिखाई पड़ेंगे। ओपन अफरीदी में account right now with Angel Broking bike लेकिन गंदे link mentioned in the description box below. देखिए, अगर आप भारत में टोटल रिन्यूअल एनर्जी की कमियों की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर बहुत सारे ऐसी कमियाँ नजर आएगी जिनकी अगर आप प्राइस पर ध्यान दें तो ये आपको दस रुपये, पंद्रह रुपये, बीस रुपये या फिर एक सौ पचास से दो सौ रुपये के आसपास नजर आते हैं। और ऐसी कंपनी अगर आप सही तरीके से दांव लगाओगे तो ये कितना कमा कर देगा ये आपको इस रिपोर्ट से पता चलने वाला है। और इस रिपोर्ट में अगर आप नजर डालें तो भारत में तकरीबन मिलियन ऑफ जॉब है, ये आपको रिन्यूअल एनर्जी से पैदा होगी। और इस रिपोर्ट की अगर आप बात कर रहे हैं तो ये आपको मूडीज का कहना है और यह कैसे बढ़ेगा। तो आपके जानकारी के लिए बता दूं कि 2030 का जो साल है ये एस्टीमेट के रूप में लिया जा रहा है और इस एस्टीमेट में अगर आप देखें तो भारत का तकरीबन पचानवे परसेंट बिजली है ये रिन्यूअल एनर्जी कंपनी बनाएगी। और इस एनर्जी में अगर आप देखें तो सबसे ज़्यादा जो प्रॉफिटेबिलिटी है ये आपको वाई एनर्जी से आएगा। और इसमें आपको अच्छे से पता है कि सुल्तान एनर्जी IAS और साथ में ऊर्जा ग्लोबल का जो नाम है ये आपको टॉप थ्री नजर आते हैं। और जब आप इस तरह की कंपनियों पर दांव लगाएंगे और अगर आपने लॉन्ग टर्म प्रॉफिट रख ली तो जैसे कामकाजी पावर या फिर सुजलॉन एनर्जी या फिर ऊर्जा ग्लोबल या फिर IAS या फिर रतन पावर करते जा रहा है, इस बेसिस पे आपने लॉन्ग टर्म प्रॉफिट रख ली तो यहाँ से मोटी जो कमाई है ये आपको फ्यूचर में होगी। और अगर।